खरगोन में सिलाई केंद्र शुभारंब कारिकरम में सांसत गजेंद्र पटेल, कलेक्टर अनुगरहाप पी और नगरपाली का सी एमो प्रियंका पटेल भी पहुचे और फीता काट कर प्रशिक्षन केंद्र का शुभारंब किया खरगोन के नूता नगर कालोनी में प्रशिक्षन केंद्र का शुभारंब हुआ, जिसमें महिलाओं को नी शुलक सिलाई प्रशिक्षन दिया जाना है सांसत पटेल ने कहा कि प्रधान मंतिर नरेंद्र मोधी के सपने को साकार करने के लिए महिलाओं को आत्म रिवर बनाने का हमारा प्रयास है खरगोन से जयंत गुपता की रिपोर्ट प्रगोन से वारेंद्र मोधी जीजी ने अभी निशुर का सिलाओं केंद्र के खुबरम किया है 2020 में निशु का सिलाई केंदर का जो विचार है उसके पीछे हम सब का दरश्टिकों की सपस्ट है कि इस देश में आदी आबादी जहां बहनों की है वहां भाईयों की भी और आब शाश्की नुपरी हो समाज का राजी निकरन हो या समाज के संगोषणों की भूमिका हो या व्योसाय की भूमिका अब इसमें पूरूशों के बरोबर अब महिनाय भी काम करने लग गई स्वाबलंबन केंदर जैसे आपको नाम से समझ में आ रहा है हम महिनाओं को शशक्त बनाने के लिए वो अपना रोजगार खुद शुरू कर सके है इसके लिए यहाँ पर सिलाय का प्रस्रिक्शन दिया जाए अब जैसे हमारे देश के बधान मंत्री जी भी एम्फिसाइस कर रहे हैं कि हमें स्वादेशी का उप्यों करना है अगर हमारी महिलाओं प्रस्रिक्शन होंगी अपने घरों से वो बना के सामान दे पाएंगी जैसे गणवेश हो गए या बहुत सारे चीज़े महिलाओं को अविशक होती है सिल्वाई के लिए अगर यह कर पाएंगे तो स्वादेशी को भी हम प्रमोट करेंगे और महिलाओं को हम स्वावलंबन भी बनाएंगे महिलाओं को स्वावलंबन भी बनाएंगे महिलाओं को लेकर जो जो उद्देश से आपका बहुत अच्छा है किसारी महिलाएं यहां बेटी हुई थी इनके लाव कोई नहीं नहीं अकरम नहीं है महीला है न कितनी महिलाई थे सब्सक्राइब हले पुरा हुआ हैंट है कोवेट को देखते हुए इनके गृप के उनको हम ना कित्ती माशीन है बढ़ेंगे अभी तो इतनी है हमारे पास स्पेस है और एक बार में हम लगभक दो बैचेस ले सकते हैं एक दो पहर में और इक तो नहीं है पहले पर है कितने दिन में सीखते हैं हम एसी पोछिश करेंगी कि एक सवा महने में प्रसिक्षित होके वो तिसमें भी महिलाओं को प्रसिशनल दे सकते हैं इंजयों के माध्यम से छड़ेगा या नकरपाली का छड़ा हमारे ट्रेनिंग पार्टनर्स होते हैं अन्यूलम में प्रेदा हुई देश में हाथ फार्ट होग हातों से नेमित हुई चीजों का उप्योग करें इसके लिए आत्म निर्भर और आत्म बल से पेदा हुए चीजे होते हैं इसलिए हमारी बहने भी आत्म निर्भर बने घर गरहनी काम के साथ में वो भुदका भी मेर्टा शुरू करें इसलिए निशुल को सिलाई केंद्र की शुरुआत है और आज उसका गाटत था मुझे लगता है कि इसलिए अच्छी शुबाद हो कि हमारे केंद्र काम लेगा और वो आपने बरे बने कुछ आए तो आप लोग तो सभी कर्मे चारी है ना कितने लोग हैं बीस लोग हैं बीस लोग हैं तो आज यहां बीस महिला हैं शिलाई मर्शिवी के ओपनिंग कारिकम में आई साप लोग तो कारिकम में कुर्शिय पर विठें इस सभी लोग विलो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें